दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों सुप्रभात, गुड मॉर्निंग आप सभी को। तो इस वीडियो में राजस्थान चिकित्सा विभाग एएनएम यानी कि महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता सीधी भर्ती का जो सिलेबस है लिखित परीक्षा के लिए वो यहाँ पे जारी हो गया है। कौन-कौन से टॉपिक्स आने वाले हैं वो बताएंगे इस वीडियो में। सौ अंकों की है जो परीक्षा इसमें होने वाली है और 1155 इसमें कुल भर्ती पद हैं। हालांकि जो भर्ती पद हैं वो 1155 से ज़्यादा ही होंगे, लेकिन फ़िलहाल की हम बात करें तो 1155 पदों पर यह भर्ती की जो विज्ञप्ति है ये जारी की जाएगी और पहली बार जो है इसमें परीक्षा हो रही है। इसके अलावा दोस्तों हम पिछले पाँच से छः सालों का जो है, पाँच सालों का आपको आरएनसी में रजिस्ट्रेशन भी बता रहे हैं। इससे आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि एएनएम की भर्ती में फॉर्म कितने लग सकते हैं। तो 1155 पद, 100 अंकों की लिखित परीक्षा और पहली बार लिखित परीक्षा से भर्ती होने जा रही है एएनएम यानी कि महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता की। तो आइए दोस्तों बताते हैं आपको पूरी जानकारी क्या है। सबसे पहले तो बताएं, ये आज के दैनिक भास्कर में आई है। जयपुर संस्करण हो चाहे अजमेर हो, भीलवाड़ा हो, चित्तौड़ हो, कोई सा भी अखबार आप उठा लीजिए दैनिक भास्कर का, तो फ्रंट पेज पे आपको ये जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, तो जानकारी का सोर्स तो ये है। आप लोगों को बहुत शिकायतें होती हैं कि कहाँ से जानकारी ली है, तो सबसे पहले दैनिक भास्कर आप लोग देख लीजिएगा, आज ही का है, मैंने अजमेर से ये जानकारी ली है। 1155 एएनएम पदों पर पहली बार परीक्षा से भर्ती, सिलेबस हो गया है तैयार। एएनएम बनना है तो सरकार की फ्लैगशिप योजनाएं भी रटनी होंगी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, एएनएम बनना है तो सरकार की जो फ्लैगशिप योजनाएं हैं, जन कल्याणकारी योजनाएं हैं, उनको रटना होगा। यानी कि सरकार की जो योजनाएं चल रही हैं वर्तमान में, इन सबको रटना होगा, इनको याद करना होगा, क्योंकि इनसे सवाल पूछे जाने हैं। तीन विभागों में, सॉरी, तीन भागों में सिलेबस होगा और सौ अंकों का अंक भार यहाँ पर रहने वाला है। सबसे पहले आप यहाँ पर देखें, <clears throat> सामान्य ज्ञान आएगा, कंप्यूटर के साथ चिकित्सा विभाग की योजनाओं को शामिल किया गया है। यानी कि चिकित्सा विभाग के द्वारा जो योजनाएं संचालित की जा रही है, निःशुल्क दवा और जांच योजना कब चालू की गई, इसकी, इसके अलावा जननी शिशु सुरक्षा योजना, राजश्री योजना, हेल्थ वेलनेस सेंटर क्या है, चिरंजीवी योजना क्या है, आरजीएचएस स्कीम क्या है, इन सबको मिलाकर के अन्य जो फ्लैगशिप योजनाएं हैं इनको शामिल किया गया है। अब इनसे सवाल पूछा जाएगा कि चिरंजीवी योजना कब लागू की गई, चिरंजीवी योजना के जितने भी लाभ हैं उनको बताना होगा, आपको याद करना होगा। कुछ भी पूछा जा सकता है कि चिरंजीवी योजना में जो चिकित्सा का जो खर्चा है, कितने तक का इलाज आप लोग मुफ्त में करवा सकते हैं, इसके तहत कितने का बीमा मिलता है, ये तमाम जो सारी चीज़ें हैं ये पूछी जाएंगी। इन योजनाओं को कब चालू किया गया है, इनकी लिमिट्स क्या हैं, इनके लाभ क्या-क्या मिलते हैं आम जनता को, वो बताने होंगे। तो सारी की सारी योजनाएं याद करनी होंगी, ठीक है। एएनएम बनने की सबसे अधिक संभावना रहेगी, यानी कि ये सरकारी जो योजनाएं हैं इन पर ज़्यादा फोकस करना होगा। परीक्षा के जरिए पहली बार 1155 पदों पर भर्ती की जाएगी। तो सबसे पहले टॉपिक्स आप लोग देख लीजिए, सरकारी योजनाएं, कार्यक्रम, संस्थान, सामुदायिक स्वास्थ्य, विवाह अधिनियम, ये भी आप लोगों को याद करने होंगे। तो सरकारी योजनाओं के अलावा कार्यक्रम, जो सरकारी कार्यक्रम चलाए जाते हैं मेनली चिकित्सा विभाग की ओर से, संस्थान कौन-कौन से हैं, किस रोग के लिए कौन सा संस्थान कहाँ पे स्थापित है, वो सारी चीज़ें। सामुदायिक जो स्वास्थ्य है, कम्युनिटी जो आपकी है वो आने वाली है। इसके अलावा विवाह अधिनियम भी आने वाला है, मे बी 1955 है विवाह अधिनियम। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें मिडवाइफरी <clears throat> जो आपका सब्जेक्ट रिलेटेड चीज़ है, स्वास्थ्य केंद्र प्रबंधन, ये भी आपका सब्जेक्ट का मैटर है। और इसके अलावा जो आने जा रहा है वो आएगा राजस्थान का सामान्य ज्ञान, जीके, जो कि हम पहले से ही आप लोगों को बता रहे थे कि 70-30 का वेटेज रहने वाला है, 70% आपके जीके का, सॉरी आपके सब्जेक्ट का। और अब देखिए राजस्थान जीके भी आएगी, हिंदी अंग्रेजी आएगी और कंप्यूटर का ज्ञान आएगा। हिंदी अंग्रेजी में बेसिकली आप लोगों को क्या करना है, जो ग्रामर्स हैं वो इसमें पूछी जानी है, ठीक है। हिंदी अंग्रेजी में ग्रामर्स को पूछा जाएगा, ग्रामर्स के अलावा कुछ नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप लोगों को, अ, याद करना होगा, राजस्थान का जीके पूछा जाएगा और कंप्यूटर के सवाल भी होंगे। तो एक तरीके से कहें तो ओवरऑल अच्छा सिलेबस यहाँ पे तैयार किया गया है, होना भी चाहिए था। अगर परीक्षा ही ले रहे हैं तो सिर्फ सब्जेक्ट का नॉलेज ही ज़रूरी नहीं, बाकी और भी नॉलेज होने चाहिए। तो अच्छा सिलेबस कहेंगे अगर हमारे विश्लेषण के हिसाब से इसको देखा जाए तो बहुत ही शानदार सिलेबस है। थोड़ा सा ये सारी चीज़ें आप लोगों को एक तरीके से वाइड भी हो जाएगा, बड़ा भी होगा सिलेबस निश्चित तौर पर, इसमें कोई शंका नहीं है, क्योंकि राजस्थान के सामान्य ज्ञान में क्या-क्या टॉपिक्स दिए जाते हैं, हिंदी अंग्रेजी में पूरी ग्रामर्स दी जाएगी, तय है ये इतना। तो कंप्यूटर भी बहुत बड़ा है, अब कंप्यूटर में क्या पूछा जाएगा ये टॉपिक्स आने पे पता चलेगा। लेकिन ओवरऑल बात ये है, सरकार की जो सरकारी योजनाएं हैं, कार्यक्रम हैं, संस्थान है, सामुदायिक स्वास्थ्य है, कम्युनिटी है, विवाह अधिनियम है, मिडवाइफरी है, स्वास्थ्य केंद्र प्रबंधन है, जीके है, ये सारे के सारे टॉपिक्स। अब जिनको तैयारी करनी है भाई वो क्या करेगा, सरकारी योजनाएं रट डालिए, ठीक है। कार्यक्रम जो सरकार के द्वारा चलाए जाते हैं उनको याद करिए, ठीक है। कम्युनिटी वगैरह आप लोगों का <clears throat> सॉरी कम्युनिटी वगैरह आप लोगों का अपनी पढ़ाई होगा उसको अच्छे से और ध्यान दीजिए। और राजस्थान का जो जीके है और हिंदी अंग्रेजी है और कंप्यूटर है, इन सारी चीज़ों को भी आपको ध्यान देना होगा। हिंदी अंग्रेजी के लिए आप लोग ग्रामर्स बेसिकली पढ़ सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी। हिंदी में समास, प्रत्यय, उपसर्ग, ये सारी चीज़ें हैं, मुहावरे, लोकोक्ति, ये सारी सारी चीज़ें आ सकती हैं। तो ये एक जानकारी है सिलेबस को लेकर के। दूसरा हम बताएं, ये देखिए नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन उन्नीस सौ उनतीस रजिस्ट्रेशन थे 2017 के, ठीक है दोस्तों। 2017 के रजिस्ट्रेशन कितने थे? उन्नीस सौ उनतीस, ठीक है, ये यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग। उसके बाद हम बात करें अगले 2018 के, तो 1965 थे, ठीक है। 1965 के बाद 2019 की हम बात करें 1974 रजिस्ट्रेशन थे, और 20 की हम बात करें सत्रह सौ सत्तावन थे, ठीक है दोस्तों। और 21 की हम बात करें सोलह सौ चौरानवे थे, और हम 22 की बात करें 2022 की अब तक की बात करें, ये भर्ती की वजह से संख्या देखिए कितनी बढ़ गई है, अन्य स्टेट के होंगे लगभग इसमें, ये देखिए तो ये संख्या लगभग लगभग बारह हज़ार है, ठीक है। ये संख्या बारह हज़ार की जो पिछले पाँच सालों में रजिस्ट्रेशन आरएनसी में हुए हैं। और आप ये मान के चलिए बारह के अलावा भी अगर हम सत्रह से बात करें तो ये संख्या लगभग पंद्रह से सत्रह हज़ार के आसपास हो जाएगी, ठीक है दोस्तों, क्योंकि काफ़ियों का रिन्यूअल है ना लगभग दिसंबर में एंड होता है, तो वहाँ पे ये भी चीज़ है, ठीक है दोस्तों। कुछ लोग करवाते रहे ना रही रिन्यूअल, ये भी सारी चीज़ है। पिछले पाँच साल के ये नए रजिस्ट्रेशन हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये जानकारी थी आप लोगों के लिए, फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। और जो शशिकांत शर्मा जी हैं रजिस्ट्रार <clears throat> राजस्थान नर्सिंग काउंसिल के, तो उन्होंने भी ये स्टेटमेंट दिया है कि एएनएम भर्ती पहली बार परीक्षा से होगी, सिलेबस बन गया है, यानी कि आरएनसी जयपुर ने सिलेबस को मैं भी तैयार किया है। डॉक्टर शशिकांत शर्मा, ठीक है, रजिस्ट्रार हैं राजस्थान नर्सिंग काउंसिल के, और उनका भी स्टेटमेंट आ गया है। तो ये सारी चीज़ें रहने वाली हैं। 1155 से पद हालांकि बढ़ जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन भर्ती विज्ञप्ति 1155 पर जारी हो सकती है और ये सिलेबस बन गया है, ये सिलेबस आपका रहने वाला है। अब इसमें टॉपिक्स आप लोग चुन लीजिए, और चुनना क्या है <clears throat> आप लोग कम से कम सरकारी जो योजनाएं हैं, कार्यक्रम हैं, उनको याद कर सकते हैं, राजस्थान जीके भी पढ़ सकते हैं थोड़ा बहुत। इसके अलावा हिंदी, अंग्रेजी और कंप्यूटर पर भी ध्यान देना शुरू कर दीजिए ताकि भला हो सके। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। और ये जानकारी आज के समाचार पत्र में आई है, तब ये जानकारी आपसे साझा की जा रही है। आपको ये मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।